जून के दूसरे सब्ता से सुरू होने वाली केलास मांचरोहर यातरा की तैयारियां अपने अंतिम दोर में पहुँच गई है यातरा की नोडल एजंसी पितोरगड जिला प्रिशासन और सह एजंसी कुमाओ मंडल विकास निगम ने यातरा को सफलता पूर और संचालित करने के लिए कमर कसली है इस बार पैदल मारगों की खस्ता हाली को देखते हुए यातरियों को पितोरगड से गुंजी तक की यातरा हेलिकॉप्टर से कराने का निड़न लिया गया है केलास मांचरोहर यातरा इस साल 14 जून से सुरू होने जा रही है जो 7 सितमबर तक चलीगी कुतौरगर जिल्ये के लिपलेक दरेज से होकर गुजरने वाली सियातरा में सरदालोह को करीब 18,000 पीट की उचाई पार करनी पड़ती है विश्वकी सबसे दुर्गम यात्रा में सुमार इस यात्रा में सुर्दालों को कठिन पहाडी रास्तों और पीच से गुजरना पड़ता है लेकिन इस साल यात्रों को लगबग 52 किलोमेटर कम पैदल चलना पड़ेगा जिससे यात्रा और सुगम हो जाएगी दरसल पिचले साल मानसरों और यात्रा के मारग में बादल फटने से भारी तबाही मची थी जिसके चलते यात्रा मारगों को भी भारी नुकसान पहुंचाता जिसे देखते हुए जिला परश्यासन ने विदेश मंत्राले को इस बार पितोरागट से गुंजी तक की यात्रा हेलिकॉप्टर से कराने का आगर किया था जिसे सुरिकार भी कलिया गया है करने का विचार है और उसके बाद पुराणा जैसे रास्ता था तो लिपुलेक होते हुए काहिला अश्मानसरोर के यात्रा करेंगे तो 14 जुन से शुरू हो करके 7 सप्टमबर तक यह यात्रा चलेगा हेलो तरा का न्यूज के लिए पितार अगर से मनोज जंद की रिपोर्ट